नमस्ते स्टूडेंट आज की वीडियो में मैं आपको ये बात पताने वाला हूं कि आप लोग मुझे डेली वाटसप पर मेसेज कर रहे हो किसर 95 वीडियो वाला मुझे कोर्स चाहिए तो और आप लोग उसको ले भी रहे हो पड़ भी रहे हो लेकिन उसी के अंदर मैं एक ब गंटे और अपना टाइम बढ़ा दो तो पूरा कोर्स फर्स्ट मैच सकेंड मैच दोनों कंप्लीट पूरा कोर्स आप कर सकते हो सिर्फ आधे घंटे अगर डेली टाइम बढ़ा देंगे तो अगर आप ऐसा करते हो तो आप 67 नंबर ही नहीं आप 90 प्लस जाओगे और आफ- पूच रहा था कि आप लोगों को बताओं अब हर एक को फोन करके बताना पॉसिबल नहीं था इसना ते मैंने सोचा कि वीडियो के माध्यम से बता दे रहा हूं और इसका फायदा ये भी होगा कि जो चात्रवी कोर्स ले नहीं पाए हैं इधर दर अभी है या सोच रहे हैं साथी विवामें विजी थे उनको भी जानकारी हो जाएगी कि कोई कोर्स है जिसको पढ़के मैथ में फेल होने से बचा जा सकता है वाकि हिंदी अंग्रेजी तो आप पढ़ी रहो उसमें तो घीजगाच के आप पास हो जाओगे या घीजगाच के अच्छे नंबर ला सकत से हो लेकिन मैथ में कोई भी मनगढंत सायरी चुट्पिला कहानी गाना कुछ भी नहीं लिख पाऊज आपको लिखना है तो मेथ ही लिखना है करना है तो मेनध ही करना है कोई जुगाड ने कोई बनावटी पन रहे कोई नाटक नहीं और रुपया पैसा भी कांपी में रह रखते हो ना तो आपके लिए एक भी परसेंट फायदा नहीं करेगा तो मैं आपको बताना चाहूंगा कि आप पढ़िए ताइम से पढ़िए समय से पहले मैं आप लोगों को वीडियो दे चुका हूं और दे भी दूंगा और दिसंबर रहते आप अगर कोर्स ले लेते हैं कुमान के चलिए कि जन्वरी फनवरी में आप पास कर जाएंगे पूरा कंप्रीट कोर्स और पर इंच्छा भी अच्छी ढंग से पास कर जाएँगे मैं बार-बार अपना ही कोर्स पेचने की कुर्शिस करता हूं क्योंकि मैं जानता हूं कि मेरे कोर्स में वह क्वालिटी ह को दम है वो सब कुछ है जो चाहिए एक कोस के अंदर और बाकी लोगों का कैसा है पढ़ाने वाला कोई और कोई और आधा धूरा होता है तो वहां पर बच्चों के साथ प्राबलम हो जाती है लेकिन मेरे साथ आप जोड़ोगे तो आपको कोई प्राबलम नहीं होने वाली है सारी चीज़े आपको मिलेंगी ही और आपको समझ में भी आएगा मैंने चोटे सवाल बड़े सवाल सारे सवाल करवाए हैं कोई भी चात्रिये नहीं कहेंगा किसा सबने आधा छोड़ दिया आधा ही बताया यह सबने बड़े-बड़े कोस्चिन छोड़ा सिर्फ छोटे ब सब्सक्राइब कीजिए अभी जो नंबर डिस्प्ले हो रहा है शुरू आज से लेकि अभी तक उसके फोन करके कोर्स लीजिए पढ़िए आगे बढ़िए बाकी बाते होते रहेंगी